मूवी के स्टार्ट में हमें एक लड़के सेंग को दिखाया जाता है, जो कि एक राइटर था। वो ऐसे ही छोटी मोटी स्क्रिप्ट्स लिखकर पैसे कमाया करता था, लेकिन उसकी फाइनेंशियल कंडीशन बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। उसके पास इतने भी पैसे नहीं थे कि वो एक दिन का ठीक से खाना खा सके। एक दिन सेंग मेट्रो में ट्रेवल कर रहा था और तभी अचानक से उसके ऊपर एक बहुत ही भयंकर मॉन्स्टर हमला कर देता है। वो उसे मारने लगता है, जिसके बाद वो सेंग के मुँह को पकड़कर ट्रेन की पटरी पर देकर मार डालता है और तभी सेंग की आँख खुल जाती है, जिसका मतलब कि ये एक सपना था। लेकिन ये कोई नॉर्मल सपना नहीं था, क्योंकि ऐसे ही सपने सेंगयू को हमेशा आया करते थे। और इसी चीज से परेशान होकर वो पिछले छह महीनों से ठीक से सोया भी नहीं था। साथ ही में सेंगयू एक रेंट के रूम पर रहा करता था और एक दिन उसका ओनर उससे पैसे मांगने के लिए आता है, क्योंकि उसने काफी टाइम से रेंट नहीं दिया था और सेंगयू के पास अभी भी पैसे नहीं थे, इसीलिए वो उस रूम से चुपके से भाग जाता है। फिर सेंगयू एक फ़ूड स्टॉल पर जाता है और वहाँ के वेंडर से वो एक एगलेस पैनकेक मांगता है, क्योंकि उसके पास इतने भी पैसे नहीं थे कि वो एग के साथ एक पैनकेक खा सके। लेकिन वो बूढ़ा फ़ूड वेंडर उसको एग पैनकेक दे देता है, क्योंकि उसे सेंगयू पर तरस आ गया था। वहीं पर एक कैफ़े था और वो कैफ़े एक लड़की हुआ का था। दरअसल में सेंगयू हुआ को बहुत टाइम से चाहता था, लेकिन उसने कभी भी ये बात हुआ को बताई नहीं थी। अब सेंगयू पैनकेक खाने ही जा रहा था, लेकिन तभी उसका दोस्त वहाँ आ जाता है, जिसका नाम सेंग जी था। और साथ ही में सेंग जी उसका मैनेजर भी था और वही उसको काम दिया करता था। उसे देखकर भागने लगता है, क्योंकि सेंग जी ने जो उसे काम दिया था वो उसने अभी तक पूरा नहीं किया था और इसी चक्कर में सेंगयू के हाथ से उसका पैनकेक भी गिर जाता है। थोड़ी देर उसका पीछा करने के बाद सेंग जी उसे पकड़ लेता है। सेंग जी उसे पकड़कर एक रेस्टोरेंट में ले जाता है। वहाँ पर वो खुद ही नूडल खाने लगता है और सेंगयू को कुछ भी नहीं देता, क्योंकि सेंग जी ने सेंगयू को स्क्रिप्ट के पैसे दे दिए थे, लेकिन अभी तक उसने उस स्क्रिप्ट को नहीं लिखा था। सेंगयू उसे अपनी परेशानी के बारे में बताता है कि किस तरह से उसे उसके सपनों में एक मॉन्स्टर उसे मार डालता है और यही वो रीजन है जिसकी वजह से वो स्क्रिप्ट को पूरा नहीं कर पा रहा है। सेंगजी उसकी कुछ बात नहीं सुनता और वो स्क्रिप्ट पूरा करने के लिए उसे दस दिन और देता है और वहाँ से चला जाता है। सेंगयू जब अपने रूम पर वापस आता है तो वो देखता है उसके ओनर ने उसका सारा सामान रूम से बाहर निकाल दिया है, क्योंकि उसने रेंट ही नहीं दिया था। अब सेंगयू के पास सोने के लिए रूम तक नहीं बचा था, इसीलिए वो अपने लैपटॉप को लेकर एक कैफे में चला जाता है और वहाँ पर वो स्क्रिप्ट लिखने का ट्राई करता है ताकि वो स्क्रिप्ट को पूरा कर कर थोड़े और पैसे कमा सके। लेकिन उसे स्क्रिप्ट लिखते टाइम ही नींद आ जाती है और वो मॉन्स्टर उसके ऊपर दोबारा से हमला कर देता है। वो सेंगयू को पकड़कर उसे मारने लगता है और उसके सिर को टेबल में मारकर उसे मार डालता है। तभी सेंगयू की आंख खुल जाती है और वो देखता है कि उसके लैपटॉप को भी किसी ने चोरी कर लिया है। सेंगयू बहुत ज्यादा परेशान हो चुका था और अब तो उसके पास स्क्रिप्ट लिखने के लिए कोई लैपटॉप भी नहीं था और साथ ही में उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या हकीकत है और क्या सपना, इसीलिए वो डिसाइड करता है कि वो सुसाइड कर लेगा। वो एक ऊंची सी बिल्डिंग पर जाता है और वहां जाकर वो सुसाइड करने की कोशिश करने लगता है, लेकिन तभी वहां पर वो बूढ़ा फूड वेंडर आ जाता है जिससे कि उसने पैनकेक खरीदा था। वो सेंगयू को रोक लेता है वो सेंग्यू को समझाने लगता है कि ये करना बिल्कुल भी ठीक नहीं है और सेंग्यू उसे अपने सपनों के बारे में बता देता है, जिसके बाद फ़ूड वेंडर उसको समझाता है कि अगर ऐसा कभी भी हो तो बस उसे इतना बोलना होगा I am dreaming यानी कि मैं सपना देख रहा हूँ। वो बूढ़ा फ़ूड वेंडर उसको पैनकेक देकर वहाँ से चला जाता है। सेंग्यू अपने फ़ोन को बेचकर एक स्टोर पे जाता है और वहाँ से काफ़ी सारी खाने की चीज़ें लेने लगता है। वो स्टोर के बाहर बैठकर ही खाने लगता है। तभी वहाँ पर हुआ आ जाती है, जिसे कि सेंग्यू काफ़ी पसंद किया करता था और वो सेंग्यू से बात करने लगती है, लेकिन देखते ही देखते वो एक मॉन्स्टर में बदल जाती है। अब वो मॉन्स्टर सेंग्यू पर हमला कर देता है। वो उसकी चेस्ट में एक तलवार को घुसा देता है। तभी सेंग्यू को उस बूढ़े फ़ूड वेंडर की बातें याद आती हैं और वो बोलता है I am dreaming जिसके बाद वो असली दुनिया में आ जाता है। लेकिन इस बार उसके चेस्ट में जो तलवार उस मॉन्स्टर ने घुसाई थी, वो भी उसके साथ आ गई थी। उस तलवार को देखकर वो बहुत ज़्यादा चौंक जाता है, क्योंकि उसे लगा करता था कि वो तो सिर्फ़ एक सपने हैं, लेकिन वो जल्दी ही समझ जाता है कि वो कोई सपना नहीं है। जिसके बाद सेंग्यू उस तलवार को लेकर एक शॉप पर जाता है और उसे लग रहा था कि वो तलवार एक नॉर्मल तलवार है, इसीलिए वो उसे बेचने लगता है। लेकिन उस शॉप के सारे लोग उस तलवार को खरीदने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होने लगते हैं, जिससे कि सेंग्यू को पता चलता है कि वो तलवार बहुत ज़्यादा एंटीक है, इसीलिए वो उसे उस शॉप पर से लेकर एक एंटीक शॉप पर जाता है, जहाँ उसे उस तलवार के बदले काफ़ी सारे पैसे मिलते हैं। पैसे मिलते ही सेंग्यू सबसे पहले एक अच्छे से रेस्टोरेंट में जाता है और वहाँ जाकर काफ़ी अच्छा खाना खाता है और फिर वो एक न्यू लैपटॉप भी खरीद लेता है। फिर वो बहुत ही महँगे से होटल में रहने लगता है। अब सेंग्यू के पास पैसा आ चुका था, इसीलिए वो डिसाइड करता है कि वो अपने लुक्स को बिल्कुल बदल देगा और वो शेविंग कर कर बिल्कुल एक जेंटलमैन की तरह बन जाता है। अब सेंग्यू को लग रहा था कि उसे ये पावर मिली है, यानी कि वो सपने में से कोई भी चीज़ रियलिटी में ला सकता है। इसीलिए वो नींद की काफ़ी सारी गोली खा लेता है ताकि उसे सपना आए और वो वहाँ से काफ़ी सारी एंटीक चीज़ें ला सके। फिर सेंग्यू सो जाता है। जब उसकी आँख खुलती है तो वो उसी होटल में था। वो होटल के बाहर जाकर वहाँ के एक फ्लावर पॉट को उठा लेता है और बोलता है I am dreaming लेकिन ऐसा करने से कुछ भी नहीं होता। तभी वो मॉन्स्टर उसके ऊपर हमला कर देता है और इस बार उस मॉन्स्टर के पास एक गोल्डन कुल्हाड़ी थी, जिससे वो सेंग्यू को मारने लगता है और सेंग्यू किसी तरह से उससे बच रहा था। सेंग्यू बहुत ज़्यादा जख्मी हो जाता है, लेकिन वो उस कुल्हाड़ी को पकड़कर बोलता है I am dreaming फिर वो रियलिटी में आ जाता है और वो कुल्हाड़ी भी उसके साथ ही आ गई थी। सेंग्यू उस कुल्हाड़ी को लेकर उसी एंटीक शॉप पर जाता है, जिसके बदले उसे बहुत सारे पैसे मिलते हैं। सेंग्यू अब बहुत ज़्यादा खुश होने लगा था, क्योंकि उसे लग रहा था कि उसकी लाइफ बिल्कुल चेंज हो चुकी है और अब वो ऐसा ही किया करेगा। वो सपने से बहुत सारी एंटीक चीज़ें लाकर रियलिटी में बेचेगा, जिसके बाद वो एक बुक खरीदता है, जिसमें एंटीक म्यूज़ियम के काफ़ी सारे फ़ोटोज़ थे और वो उन फ़ोटोज़ को इसलिए देख रहा था ताकि उसे सपने में वही म्यूज़ियम दिखाई दे। सेंग्यू दोबारा से सो जाता है और जब सपने में उसकी आँख खुलती है तो वो उसी म्यूज़ियम के अंदर था। वो वहाँ की सारी एंटीक चीज़ों को देखने लगता है और वहीं बैठकर मॉन्स्टर के आने का इंतज़ार करने लगता है। लेकिन इस बार जैसे ही मॉन्स्टर आता है तो उसके हाथ में तलवार या कुल्हाड़ी की जगह एक गन थी और वो सेंग्यू के ऊपर उस गन से शूट करने लगता है। सेंग्यू उससे बचने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है, लेकिन काफ़ी सारी गोलियाँ उसे लग जाती हैं और सेंग्यू की आँख खुल जाती है, लेकिन वो म्यूज़ियम से कुछ भी नहीं लेकर आया था।
इसीलिए वो बहुत सारी नींद की गोलियाँ खा लेता है और दोबारा से उसी सपने में पहुँच जाता है। और जैसे ही उसकी आँख खुलती है, वो कूद कर वहाँ म्यूज़ियम की दो एंटीक चीज़ों को उठा लेता है और उन्हें लेकर रियलिटी में आ जाता है। वो उन एंटीक चीज़ों को बेचने के लिए एक बहुत ही बड़े डीलर के पास जाता है, जिसके बदले उसे बहुत सारा पैसा मिलता है। जब सेंगयू वापस आ रहा होता है तो उसे रास्ते में उसका दोस्त सेंगजी मिलता है और सेंगयू उसे एक फाइव स्टार रेस्टोरेंट में लेकर जाता है और वहाँ पर उसे बहुत ही बढ़िया खाना खिलाता है और साथ ही में वो उसके लिए हुए सारे पैसे वापस कर देता है। लेकिन सेंगजी तो ये जानना चाहता था कि सेंगयू इतनी आसानी से कैसे अमीर हो गया, इसीलिए वो उसे काफी सारी वाइन पिला देता है और उसे वाइन के नशे में उसके रूम पर ले जाता है। सेंगयू नशे की हालत में था और इसीलिए सेंगजी उसके रूम की तलाशी लेने लगता है। लेकिन तभी अचानक से सेंगयू की आंख खुल जाती है और उसके हाथ में बहुत सारा गोल्ड था। सेंगजी भी ये देख लेता है और अब वो उसके अमीर होने का राज जान चुका था, इसीलिए सेंगयू उसे अपने साथ रख लेता है। सेंगयू को पता चलता है कि उसकी क्रश हुआ अपने कॉफी शॉप को बेच रही है क्योंकि उसे पैसों की जरूरत है, इसीलिए सेंगयू बहुत सारे पैसे लेकर उसके पास जाता है और वो खुद ही उसके कैफे को खरीद लेता है और साथ ही में वो उसे एक डील बताता है। वो हुआ से बोलता है कि अगर उसे कॉफी शॉप से कोई भी प्रॉफिट होगा तो वो सारा प्रॉफिट हुआ का होगा, साथ ही में कॉफी शॉप से जितना भी लॉस होगा वो सेंगयू देखेगा। अब हुआ भी सेंगयू से अट्रैक्ट होने लगी थी और वो दोनों मिलना स्टार्ट कर देते हैं। अब सेंगयू सपने देखा करता था और सेंगजी उसकी बॉडी को प्रोटेक्ट किया करता था। साथ ही में सेंगयू अपने सपनों में एक्सपर्ट हो चुका था, वो बहुत ही आसानी से वहाँ से सामान ले आया करता था। यहाँ तक कि वो सपनों को इतना कंट्रोल करने लगा था कि वो मॉन्स्टर को भी बहुत ही आसानी से हरा देता था। एक दिन सेंगयू अपनी कॉफी शॉप में बैठा होता है और तभी उसे वो बूढ़ा फूड वेंडर दिखता है जिसने सेंगयू की उसके बुरे दिनों में बहुत ज्यादा मदद की थी। इसीलिए सेंगयू चुपके से एक ब्लैक बैग में उस फूड वेंडर के पास काफी सारे पैसे छोड़ जाता है। सेंगयू एक सपने में होता है और उसे मॉन्स्टर दिखता है जिसने की एक बहुत ही यूनिक बेल्ट पहनी हुई थी और सेंगयू को उसकी बेल्ट चाहिए थी, इसीलिए उसकी बेल्ट को लेने के लिए उसके पास जाता है और जैसे ही वो उसकी बेल्ट को छूता है तो उसके हाथ गायब होने लगते हैं। इसी बीच वो मॉन्स्टर सेंगयू की चेस्ट पर अपनी दो उंगलियों से एक साइन बना देता है, लेकिन सेंगयू इस चीज पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता और वो उसकी बेल्ट को किसी तरह निकाल लेता है। सेंगयू जब रियलिटी में वापस आता है तो तभी अचानक से उसकी चेस्ट पर एक तलवार जैसी चीज आकर लगती है। फिर वो मिरर में जाकर अपनी शर्ट को खोलता है और वो देखता है कि जहां उस मॉन्स्टर ने अपनी दो उंगलियों से साइन बनाए थे वहां पर उसके कट लग चुका है। अब वो डर जाता है, इसीलिए वो डिसाइड करता है कि वो अगली रात कुछ भी नहीं चुराएगा। लेकिन जब सेंगयू सो रहा होता है तो उसे एक सपना आता है। उस सपने के अंदर वो बहुत ही बड़ी बिल्डिंग के अंदर था। जैसे ही वो उस बिल्डिंग की रूफ पर जाता है तो वहां उसे एक इंसान दिखता है और वो उस इंसान के पास जाता है। वो इंसान और कोई नहीं बल्कि सेंगयू ही था।
जिसके फेस पर काफी सारे निशान बने हुए थे, जैसे निशान उसे सपनों में मॉन्स्टर ने दिए थे। जैसे ही सेंगयू सपने से बाहर आता है तो उसके रियलिटी में भी वो निशान बनने लगते हैं। अब सेंगयू बहुत ज्यादा घबरा जाता है, इसीलिए वो फूड वेंडर के पास जाने लगता है, लेकिन रास्ते में उसे काफी सारे गैंगस्टर पकड़ लेते हैं, क्योंकि वहाँ के माफिया को पता चल चुका था कि सेंगयू बहुत ही सारा पैसा कमा रहा है। वो सेंगयू से 10 मिलियन की मांग रखते हैं और सेंगयू उसके लिए मान जाता है। सेंगजी 10 मिलियन लेकर उन गैंगस्टर के पास आता है, लेकिन वो गैंगस्टर सेंगजी को भी किडनैप कर लेते हैं और वो उन दोनों को उनके होटल पर लेकर जाते हैं, जहां पर सेंगयू ने अपने सारे सपनों से लाई हुई चीजों का एक म्यूजियम बनाया हुआ था। तभी होटल में हुआ भी आ जाती है, क्योंकि सेंगयू ने उससे काफी टाइम से बात नहीं की थी, लेकिन वो सारे गैंगस्टर्स हुआ को भी किडनैप कर लेते हैं। अब वो माफिया ऑर्डर देता है कि वो उन सबको मार डाले, लेकिन तभी सेंगजी को होश आ जाता है और वो उनके ऊपर हमला कर देता है। सेंगयू और हुआ भी उनसे लड़ने लगते हैं और इस लड़ाई में सेंगयू को एक चाकू लग जाता है। वो तीनों वहां से भागने का ट्राई करने लगते हैं, लेकिन सेंगजी उन दोनों को बचाने के लिए अपनी जान दे देता है। सेंगयू हुआ बचकर वहां से भागने लगते हैं, लेकिन वो गैंगस्टर्स उन्हें पकड़ लेते हैं। वो सेंगयू को बहुत ही बेरहमी से मारने लगते हैं, जिसमें कि सेंगयू बेहोश हो जाता है। और जब सेंगयू को होश आता है तो वो एक जगह पर था जहां पर उसे एक नीली रोशनी दिखाई देती है। जैसे ही वो उस नीली रोशनी के अंदर जाता है तो उसे वही स्टोर दिखता है जहां पर पहली बार सेंगयू अपने साथ तलवार लेकर आ गया था। वो देखता है कि उस दिन वो मर गया था और उसकी बॉडी को एम्बुलेंस ले गई थी। तभी सेंगयू आगे बढ़ता है और उसके सामने एक और दीवार थी जिसके दूसरी साइड रियलिटी चल रही थी। वहां पर हुआ थी। सेंगयू की बॉडी से बहुत सारा खून निकलने लगता है और देखते ही देखते वो बदलकर एक मॉन्स्टर में बदल जाता है। उसके हाथ में एक तलवार भी आ जाती है और वो उस तलवार से उस दीवार को तोड़ने लगता है। दीवार को तोड़ते ही वो रियलिटी के अंदर आ जाता है। वहां पर वो मशीन गन की मदद से उन सारे गैंगस्टर्स को मार डालता है, लेकिन उनके माफिया की गोली हुआ को लग जाती है और वो मर जाती है। फिर वो मॉन्स्टर सेंगयू को शूट कर कर उसे मार डालता है। सेंगयू के मरते ही वहां की सारी एंटीक चीजें गायब होने लगती हैं जो कि वो सपनों से लाया था। अब सीन शिफ्ट होता है और सेंगयू की आंख खुलती है और वो अभी भी जिंदा था और वो उसी स्टोर के बाहर होता है। उसे लगता है कि उसने अभी तक जो भी देखा वो एक बहुत ही बड़ा सपना था। तभी उसके पास हुआ आती है और वो उसकी हालत को देखकर उसे अपने साथ ले जाती है। वो उसे खाने के लिए देती है और साथ ही में हुआ उसे अपनी शॉप पर काम पर रख लेती है। अब सेंगयू के दिन काफी ठीक होने लगे थे और वो थोड़ा बहुत पैसे भी कमाने लगा था। वो अपनी स्क्रिप्ट को भी पूरा कर लेता है जिसके बदले उसे काफी पैसे मिल जाते हैं। फिर वो एक दिन उसी बूढ़े फूड वेंडर के पास जाता है तो वो फूड वेंडर उसे वही ब्लैक बैग देता है जिसके अंदर बहुत सारे पैसे थे। अब सेंगयू शॉक में हो जाता है क्योंकि उसे तो लग रहा था कि वो सब एक सपना था और अगर वो सपना था तो फूड वेंडर के पास वो पैसे कैसे आए। फूड वेंडर उसे अपना पेट दिखाता है और उसके पेट पर भी एक कट था। वो सेंगयू को बताता है कि जो उसके साथ होता है वो पहले ही कर चुका है, लेकिन उसने सिंपल लाइफ चुनी। तभी अचानक से सेंगयू के पीछे की सारी लोकेशन चेंज होने लगती है।
जैसे कि उसके साथ हमेशा सपनों में हुआ करता था। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें उस टाइम को दिखाया जाता है जब सेंग्यू स्टोर के बाहर बैठा हुआ था। उस टाइम पर सेंग्यू और हुआ के ऊपर दूर से वो मॉन्स्टर नजर रखे हुए था, यानी कि हो सकता है कि वो मॉन्स्टर अच्छा था। वो सेंग्यू को उसकी डायमेंशन क्रिएट करने से बचाया करता था। इसी के साथ यहीं पर यह मूवी खत्म हो जाती है।